नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा market analysis. सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे market किस तरह का हो सकता है। तो दोस्तों कल मैंने आपसे ये बात कही थी कि market में आपको Nifty का चार्ट मैं अगर देखूं तो यहाँ पर हमने डिस्कशन किया था कि market में एक आपको अपसाइड मोमेंटम, क्योंकि market में आपको इतने समय से एक सेलिंग मोमेंटम ही दिखाई दे रहा है, market सेलिंग market में इतने समय से आपको एक सेलिंग प्रेशर ही दिखाई दे रहा है, तो आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम में भी या फिर आपको एक अपसाइड मोमेंटम ऐसा कुछ देखने को market में मिल सकता है। तो Nifty में तो वैसा आपको एक गैप अप ओपनिंग हुआ, फिर market उस market gap up opening हुआ, फिर market धीमे धीमे नीचे ही आता रहा, ठीक है। BankNifty में आपने ये ज़रूर देखा होगा कि BankNifty अगर मैं जाऊँ, just second, BankNifty अगर मैं जाता हूँ तो market तो मतलब ज़्यादा बड़ा गैप अप नहीं ओपन हुआ था, market अपसाइड पर गया, फिर market वापस नीचे आकर इस तरह से market ने कुछ क्लोजिंग दिया आज का, ठीक है। तो अभी हम लोग ये देख लेते हैं कि हमें आगे आने वाले, मतलब अभी आने वाले समय में आपको कैसा market दिखाई दे सकता है। देखिए, जैसा मैंने आपको कल भी कहा था कि market में आपको तीन चार तीन दिन से रेगुलरली सेलिंग दिखाई दे रही है, तो एक पॉजिटिव मोमेंटम market में आना थोड़ा सा एक जायज़ बात बन जाती है कि आना चाहिए, राइट। क्योंकि market कुल मिला के दो मतलब बायर्स और सेलर्स दोनों से बना हुआ है, राइट। तो आपको एक आ, कुछ टाइम पे सेलर्स का आ, दिखेगा कि सेलर्स ज़्यादा डोमिनेटिंग है, फिर आपको बायर्स दिखेंगे, फिर आपको वापस सेलर दिखेंगे। तो इस तरह का market में मोमेंटम मैं थोड़ा सा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस तरह का आना चाहिए market मोमेंटम। तो अगर market मान लीजिए किसी भी कंडीशन में, देखिए अगर market लो क्रॉस करता है हमारे आज की कैंडल का, अगर market यहाँ पर हमारे लो क्रॉस करता है विच इज़ Nifty 17,800 का लेवल अगर market क्रॉस करता है तो फिर से market में ज़रूर सेलिंग आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। परंतु अगर market कोई भी एक ग्रीन कैंडल बनाता है, अपसाइड पर कोई market मोमेंटम देता है, कोई भी किसी तरह की market में आपको ग्रीन कैंडल इस तरह की बनती हुई दिखाई देती है, तो यहाँ पर आपको बाय नहीं करना है, ठीक है, बाय बिल्कुल नहीं करना है अभी के लिए, ठीक है। एक अच्छा price action market को बना लेने दीजिए, उसके बाद market में आप बाइंग के लिए सोचिएगा। अगर market में कोई रेड कैंडल बन जाती है, इस तरह से market नीचे आ जाता है, ठीक है, तो हम लो क्रॉस करते ही market में सेल प्लान करेंगे। परंतु अगर market अपसाइड पर मूव करता है तो हम बाय market में नहीं प्लान करेंगे। ये बिल्कुल आपको ध्यान रखना है, ये बात का, इस बात का खासकर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि market अभी जब भी market अपसाइड पर मोमेंटम देगा ना, अगर market, मैं आवरली चार्ट पर आपको लेके चलता हूँ, अगर market मान लीजिए अपसाइड पर किसी भी तरह का market अगर मोमेंटम भी देगा तो market इजीली रेजिस्टेंसेस फेस करेगा और फिर market नीचे आने के बहुत ज़्यादा, market के नीचे आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, ठीक है।
आ, तो सिंपल सा मेरा अभी के लिए भी यही व्यू रहेगा कि जब तक कि मार्केट में एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन नहीं दिख जाता है आपको, आ, या तो मार्केट एक कंसोलिडेट कर जाए, ठीक है, एक दो दिन के लिए मार्केट कंसोलिडेट कर जाए, फिर अपसाइड पर ब्रेकआउट दे एक रेंज बना के, तो हम यहाँ पर बाय करना पसंद करेंगे, ठीक है। ऐसे ही मार्केट अगर अपसाइड पर मूव कर रहा है, ठीक है, ओपन होकर मार्केट अपसाइड मूव करना शुरू कर देता है, तो बिल्कुल बाय मत करिएगा। कोई बात नहीं, एक हमारा रैली अगर मिस भी हो जाता है अपसाइड पर तो कोई आ, कोई ख़ास बात नहीं है। जब तक कि मार्केट में आपको एक अच्छा प्राइस एक्शन नहीं दिखाई दे तब तक आप मार्केट में बाय नहीं करें। वो हमारा देखिए सिंपल सा है कि आपका आ, पहला फोकस हमेशा ये होना चाहिए कि आपका स्टॉप लॉस छोटा हो, आपका स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस कम हो, ठीक है। आप ट्रेंड के साथ में ट्रेड कर रहे हो तो यहाँ पर ये जो ब्रेक मार्केट ने ट्रेंड लाइन से मार्केट ने ब्रेक दिया है नीचे, ठीक है, ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं इसके नीचे मार्केट अब आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इस जगह से मार्केट जब तक कि एक अच्छा प्राइस एक्शन बना के ऊपर नहीं जाएगा ना, तब तक मैं बाइंग करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ मार्केट में। BANKNIFTY में भी सिमिलर एनालिसिस मेरा यही रहेगा कि यहाँ पर जब तक कि मार्केट, यहाँ पर आप सेल करिए, बिल्कुल हम लोग सेल करेंगे जब मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है आई ये, जस्ट ए सेकंड मैं देख भी लेता हूँ, हाँ फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के नीचे जैसी मार्केट आता है तो हम बिल्कुल यहाँ पर सेल करना प्लान करेंगे। अपसाइड के लिए पहले मार्केट में मैं इस तरह का प्राइस एक्शन चाहता हूँ कि मार्केट नीचे आया, अपसाइड पर गया, सेलिंग आई मार्केट में, फिर मार्केट अपसाइड फिर से मूव कर रहा है फोर्टी वन थाउजेंड के ऊपर अगर मार्केट फिर सस्टेन करता है तब हम यहाँ पर बाय करना पसंद करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप बाय करेंगे तो आपका एक डिसाइसिव आपका प्लान रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आप मार्केट में ट्रेड कर रहे होंगे, ठीक है। Open interest अगर हम देखते हैं तो 18,000 Nifty में सबसे बिगेस्ट Open Interest है। अब 41,000 भी BANKNIFTY में अच्छा इंटरेस्ट बन गया है, ठीक है। तो जब तक कि 41,000 के ऊपर मार्केट एक सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखाता है, यहाँ पर मार्केट मान लीजिए, देखिए सिंपल सा आपको यहाँ पर प्राइस एक्शन दिखा, मार्केट नीचे आया, अपसाइड पर गया, प्रॉफिट बुकिंग नीचे आया, फिर से मार्केट अपसाइड पर गया, इस तरह से मार्केट ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ से मार्केट इस तरह का मोमेंटम करता है तो 41,000 के ऊपर निकलता है, तब हम यहाँ पर मार्केट में कुछ बाइंग के लिए इंटरेस्टेड रहेंगे, ठीक है। उससे पहले तो मैं अभी भी कोई इंटरेस्टेड नहीं हूँ मार्केट में बाय करने के लिए, ठीक है। तो इसके ऊपर अगर 41,000 के ऊपर मार्केट एक बाइंग मोमेंटम दिखता है हमें, बाइंग मतलब 41,000 के ऊपर सस्टेन करता है, तो हम मार्केट में बाय करना पसंद करेंगे। FII एक्टिविटी अगर हम देखें तो आ, कोई खासा बड़ा चेंज नहीं है। यहाँ पर पुट्स आज ज़रूर सेल करे गए हैं, ठीक है, कॉल्स थोड़ी बहुत क्वांटिटी में बाय हुए हैं, फ्यूचर्स में बाइंग हो रही है। तो ओवरऑल अगर आज की एक्टिविटी देखेंगे तो ये बुलिश एक्टिविटी दिखा रही है, ठीक है, बुलिश एक्टिविटी दिखा रही है। परंतु अभी नेट जो Open Interest है वो अभी भी पुट्स का बहुत ज़्यादा है, कॉल्स का काफ़ी कम है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा हमारे लिए बेरिश है अभी भी मार्केट, ठीक है, मतलब FII एक्टिविटी तो अभी हमारे लिए थोड़ी सी बेरिश दिखाई दे रही है। तो कुल मिला के मेरे हिसाब से कि मार्केट अभी भी सेलिंग प्रेशर के अंडर दिखाई दे रहा है, सेलिंग प्रेशर के अंदर दिखाई दे रहा है हमें। और अगर कोई भी अपसाइड मोमेंटम हमें दिखता है, वहाँ पर कोई सेलिंग अपॉर्चुनिटी हमें मिलती है, तो हम वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह यूज़ करेंगे उसे मार्केट को शॉर्ट करने के लिए, ठीक है। तो इंट्राडे के लिए अगर मार्केट में कोई बेरिश प्राइस एक्शन दिखता है आपको, अगर अपसाइड मोमेंट मार्केट मोमेंटम कर रहा है तो उसको जाने दीजिए, और उसके बाद हम मार्केट प्लान करेंगे कि बुलिश मोमेंटम के बाद के किस तरह का मार्केट हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। पोजिशनल के लिए आप कॉल सेल कर सकते हैं, 41,000 का कर सकते हैं, 18,000 का कॉल सेल कर सकते हैं इस फ्राइडे के फरवरी के एक्सपायरी के लिए, ठीक है। आ, बढ़ते हैं dollar के एनालिसिस की तरफ। देखिए अभी भी यहीं पर इसी जोन में मार्केट अभी होवर कर रहा है, इसी पर्टिकुलर जोन में। तो हम क्या कर सकते हैं, ये जो दो स्विंग्स हैं ये आप मार्क करके चल चलिए मार्केट में। इस इन दो स्विंग्स को ये ये जो हाई है और ये जो लो है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएंगे दोनों। और इसके नीचे इसके ऊपर अगर मार्केट ब्रेक करता है तब हम एक डिसाइसिव ट्रेड लेंगे। इसके बीच में जब तक है तो इसका ही मैं स्ट्रैंगल या स्ट्रैडल मार्केट में बना दूंगा। स्ट्रैंगल मुझे बनाना है तो इन दोनों लेवल का बन जाएगा, ठीक है, 83 और 82.5 का, इन दोनों का मेरा स्ट्रैंगल बन जाएगा। स्ट्रैडल बनाना है तो अगर आप स्ट्रैडल के लिए कंफर्टेबल है तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी भी यहाँ पर कोई डिसाइसिव मोमेंटम नहीं है। एक थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि मे बी यहाँ पर मार्केट टाइम स्पेंड कर रहा है तो अपसाइड पर ब्रेकआउट दे सकता है, परंतु जब तक कि ब्रेकआउट नहीं होगा हम अज्यूम नहीं कर सकते ना कि ब्रेकआउट अभी दे सकता है, दे देने के अभी देने के चांसेस ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं अपसाइड पर, परंतु जब तक कि ब्रेकआउट नहीं होगा तब तक मैं आपसे नहीं कहूँगा यहाँ पर कि कोई भी आप बुलिश ट्रेड प्लान करें, ठीक है। ओवरऑल अगर मैं आप मार्केट मुझसे पूछें तो अभी भी मार्केट अभी आप सिंपल सा यही देख पाएंगे कि मार्केट अच्छे खासे सेलिंग प्रेशर में है, ठीक है। ओवरऑल स्ट्रक्चर आप अगर देखेंगे लंबे समय पर तो भी बेरिश स्ट्रक्चर ही मार्केट फॉलो कर रहा है, ठीक है। बड़ी टाइम फ्रेम पर, डेली टाइम फ्रेम पर भी मार्केट अभी आ, आ, स्विंग, आ, जो लोअर लो स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है, ठीक है, लोअर हाइज बना रहा है मार्केट। यहाँ पर अगर मार्केट आता है तो यहाँ से फिर से एक चांसेस है इस तरह का मार्केट में स्ट्रक्चर बनाने के मार्केट की कि बॉस ये जो प्रीवियस लो है ये एक यहाँ पर हायर लो मार्केट बनाएगा, उसके बाद इस हाई को क्रॉस करने के बाद एक हायर हाई भी मार्केट बनाएगा। इस तरह से मार्केट अपना स्ट्रक्चर सुधारेगा। जब तक कि ऐसा स्ट्रक्चर सुधरता हुआ हमें नहीं दिखता है ना, तब तक मैं नहीं एडवाइस करूंगा आपको किसी भी तरह का एग्रेसिव बुलिश पोजीशन लेने के लिए, ठीक है। तो देखिए सिंपल सा है कि हड़बड़ाइएगा बिल्कुल नहीं। मार्केट में आपको आपके बाइंग के लिए आपको अच्छा खासा चांस मिलेगा, ठीक है। आपको सेलिंग के लिए अभी दिखाई दे रहा मार्केट तो बिंदास अभी सेल करिए मार्केट में, कॉल सेल करिए, बेयर कॉल स्प्रेड बनाइए अगर मार्जिन कम है तो। और आ, अभी वहीं पर मार्केट में किसी भी तरह का वो खुराफात मत करिएगा कि यहाँ से बाय करूँगा और <laughs> फिर देखूंगा कि कहाँ पर मार्केट जाएगा, वो बॉटम कैच करने वाला खुराफात मत करिएगा। अभी सिंपल सेफ मुझे यही दिखाई देता है कि यहाँ पर कॉल सेल करे जाए, बेरिश ट्रेड ही एक्चुअली प्लान करी जाए अभी के लिए। BANKNIFTY भी आप देखें, BANKNIFTY थोड़ा सा ज़्यादा वीक आपको भी दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। यहाँ से ये देखिए हाई लोअर हाइज, यहाँ पर एक नया लो बना दिया, फिर एक लोअर लोअर हाई बनाया है। फिर अगर मार्केट के अगर मार्केट को अपना स्ट्रक्चर सुधारना है तो इस पर्टिकुलर लो को बचा के रखना पड़ेगा, इसके पहले यू टर्न लेना पड़ेगा इस तरीके से, तभी मार्केट में स्ट्रक्चर बच पाएगा, बुलिश स्ट्रक्चर बन पाएगा। ठीक है, अगर इसके नीचे फिर से आता है तो फिर मार्केट में वही कि और नीचे जा मार्केट जा सकता है, ये लो फिर से रिटेस्ट करेगा मार्केट। वो तो काफ़ी आगे की बातें होंगी, परंतु अभी के लिए तो ऐसा ही लग रहा है कि बेरिश अंदर मतलब सेलिंग प्रेशर के अंदर दिख रहा है मार्केट हमें। ठीक है दोस्तों, तो ये था मेरा Nifty, BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। I hope ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, Sensibull के हिंदी चैनल को करिए सब्सक्राइब, और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करिए। And bye bye.